नमस्कार, फाइटर समाचार में आपका स्वागत है। पेश आज 8 मई शाम 7 बजे राजस्थान की खास खबरें। सीकर जिले में फर्जी दिव्यांगता प्रमाण पत्र बनाने का मामला सामने आया है। इसमें तीन युवकों के नाम से जारी दिव्यांगता प्रमाण पत्र में सीएमएचओ के नाम से जो डिजिटल साइन है, उनके नाम का कोई सीएमएचओ कभी सीकर में पदस्थापित ही नहीं रहा। तीनों प्रमाण पत्र मुकेश कुमार कूड़ी निवासी खंडेला, रोशनलाल साई निवासी श्री माधोपुर व पप्पू मीणा निवासी गोपालगढ़ जयपुर के नाम से जारी किए हैं। कोतवाली थाने के एएसआई सोहनलाल ने बताया कि विशेष योग्यजन विभाग जयपुर के आयुक्त व संयुक्त शासन सचिव और एसपी के आदेश पर परिवाद जांच के लिए मिला। इसमें सीकर में फर्जी तरीके से बनाए दिव्यांगता प्रमाण पत्र की लिस्ट मिली। प्रमाण पत्रों पर सीकर सीएमएचओ की जगह किसी अन्य व्यक्ति के नाम से डिजिटल साइन किए हुए थे। तीनों के खिलाफ विभिन्न धाराओं में मुकदमा दर्ज कर जांच की जा रही है। भरतपुर जिले के डीग में प्रेमी को बचाने के लिए बालिका ने पुलिसकर्मी पर ही दुष्कर्म का आरोप लगा दिया, जिसके बाद कांस्टेबल को नौकरी से हटा दिया। पुलिसकर्मी का डीएनए सैंपल भी मैच नहीं हुआ, जिसके बाद भी पुलिस की लापरवाही के कारण 11 महीने जेल में रहने के बाद 6 साल बाद कांस्टेबल को न्यायालय ने दोष मुक्त कर दिया। कांस्टेबल नौकरी के लिए पुलिस अधिकारियों से न्याय के लिए 5 साल से गुहार लगा रहा है। कामा क्षेत्र की नौनेरा पुलिस चौकी पर तैनात पुलिस कांस्टेबल पर 5 दिसंबर 2013 को पुलिस चौकी के पास शौच करने गई नाबालिगा ने दुष्कर्म का आरोप लगाया था। इस्तगासा से 7 दिसंबर 2013 को मामला दर्ज हुआ। 24 मार्च 2014 को कांस्टेबल रणजीत सिंह निवासी सिकरौरी को नौकरी से हटा दिया। न्यायालय ने 31 अक्टूबर 2019 में उसे दोष मुक्त कर दिया। बालिका के प्रेमी सतवीर निवासी नौनेरा का डीएनए सैंपल लिया, जो बालिका के साथ मैच हो गया, जबकि एफआईआर व बयानों में सतवीर का नाम तक नहीं था। अब कोर्ट ने बालिका के प्रेमी सतवीर निवासी नौनेरा को 10 वर्ष की सजा, बीस हजार की आर्थिक दंड की सजा सुनाई। जयपुर के जेके लॉन अस्पताल के ब्लड बैंक का लैब टेक्नीशियन किशन सहाय कटारिया पिछले 7 महीने से बेखौफ होकर करोड़ों रुपए का प्लाज्मा चुराकर बेच रहा था। चौंकाने वाली बात यह है कि 25 लोगों के स्टाफ की मौजूदगी, गार्ड, सीसीटीवी कैमरों के बावजूद वह चोरी करता रहा। किसी को उसकी करतूत की भनक तक नहीं लगी। उसकी कार से 76 यूनिट प्लाज्मा पकड़ा गया, जिसकी कीमत 3 लाख रुपए से ज्यादा है। इस पर ब्लड बैंक के कर्मचारियों ने डॉक्टर सत्येंद्र को सूचना दी। चोरी पकड़े जाने के बाद भी डॉक्टर सत्येंद्र ने इसकी जानकारी जेके लॉन अधीक्षक डॉक्टर कैलाश मीना को नहीं दी और मामले को 24 घंटों तक दबाए रखा। मामले में यह भी बड़ी चूक है कि 4 को खुलासा होने के बाद एफआईआर 2 दिन बाद 6 मई को थाने में दर्ज करवाई है। इससे यह हुआ कि आरोपी किशन सहाय कटारिया को मौका मिल गया और वह फरार हो गया। इस मामले की जांच के लिए हेल्थ डिपार्टमेंट की एसीएस शुभ्रा सिंह ने उच्च स्तरीय जांच कमेटी गठित की गई है, जो कल गुरुवार तक अपनी रिपोर्ट सौंपेगी।
झुंझुनू जिले में दिन दिहाड़े बदमाशों ने एक व्यापारी पर फायरिंग कर दी। बदमाशों ने लगातार तीन बार गोलियां दागी। बिना नंबर की बाइक पर आए युवकों ने व्यापारी को पर्ची थमाई, जिसमें 50 लाख रुपए और राजीनामा समय पर करने की बात लिखी थी। घटना गुडागौड़जी कस्बे के मुख्य बाजार में स्थित भौड़की चौराहे पर हुई, जहां एक किराना दुकानदार को धमकी दी गई। घटना पास लगे एक सीसीटीवी में कैद हो गई। पुलिस ने फुटेज के आधार पर जांच शुरू कर दी। दुकानदार ने पर्ची पढ़ी तो उसमें लिखा था कि मैं कपिल शूटर 50 लाख रुपए और मेरे दो भाइयों का राजीनामा आप समय के साथ कर दीजिए, नहीं तो आपको इस दुनिया से विदाई लेनी पड़ेगी। आपके परिवार को दुख के दिन देखने पड़ेंगे। संजू भार्गव, गुजरवास, जय भगत सिंह ग्रुप, भाईचारा जिंदाबाद। थानाधिकारी राम मनोहर ठोलिया ने बताया कि बदमाशों की तलाश की जा रही है। सीबीएसई बोर्ड ने वर्ष 2024 की 10वीं व 12वीं परीक्षा का परिणाम घोषित नहीं किया है, लेकिन परिणाम से असंतुष्ट विद्यार्थियों को अंकों के सत्यापन के लिए प्रस्तावित शेड्यूल जारी कर दिया है। इसके अनुसार परिणाम घोषित होने की तिथि से चौथे दिन से आठवें दिन तक अंकों के सत्यापन के लिए ऑनलाइन आवेदन किया जा सकेगा। इसी तरह उत्तर पुस्तिका की फोटोकॉपी लेने के लिए परिणाम घोषित होने की तिथि से 19वें दिन से 20वें दिन तक तथा पुनर्मूल्यांकन के लिए परिणाम घोषित होने की तिथि से 24वें दिन से 25वें दिन तक आवेदन कर सकेंगे। बोर्ड के परीक्षा नियंत्रक डॉक्टर संयम भारद्वाज के अनुसार अंतिम तिथि के बाद और ऑफलाइन मोड में कोई भी अनुरोध स्वीकार नहीं किया जाएगा। बोर्ड ने स्कूलों से अनुरोध किया है कि यह सूचना विद्यार्थियों के ध्यान में लाएं। विस्तृत रूपरेखा परिणाम जारी होने के बाद जारी की जाएगी। श्रीगंगानगर के नवगठित अनूपगढ़ थाना क्षेत्र में रिश्तेदार बनकर 6 लाख रुपए की साइबर ठगी का मामला सामने आया। गुरमेल सिंह निवासी गिल्लावाली ने बताया कि उसके WhatsApp नंबर पर विदेशी नंबर से कॉल आया और कहा कि वह मनप्रीत कौर आपकी भतीजी बोल रही हूं। नाजम सिंह उसका मौसेरा भाई है तथा उसकी लड़की मनप्रीत कौर ऑस्ट्रेलिया गई हुई है। उसने सोचा कि भतीजी ने ही फोन किया है। उसने कहा कि रात को उसका वीज़ा खत्म हो जाएगा। उसने उसके बैंक खाता नंबर मांगते हुए कहा कि वह आपके खाते में रुपए डलवा देती है। तब उसने बैंक खाता की फोटो भेजी। लड़की ने फोन कर कहा कि उसने 12 लाख रुपए डलवा दिए हैं और मुझे रसीद भी भेजी। उसने कहा कि आप उसके एजेंट राहुल कुमार पांडे के खाते में 6 लाख डलवा दो। उसके बाद मेरे WhatsApp नंबर पर कॉल आई और उसने मनप्रीत कौर का नाम लेकर मोहित कुशवाहा के खाते की डिटेल भेजी। मैंने एसबीआई बैंक शाखा से बैंक से 6 लाख रुपए डलवा दिए। बाद में ठगी का पता चला। पुलिस मामले की जांच कर रही है। जोधपुर जिले के औसिया थाना क्षेत्र के चिराई गांव में हुए एक हादसे में दो लोगों की मौके पर ही मौत हो गई। दोनों मृतक बाइक पर सवार थे और वह खेत से गांव की ओर जा रहे थे।
मुख्य सड़क पर पत्थर से लदा एक ट्रैक्टर, जिसके बाहर एक पत्थर की सिल्ला थी, ट्रैक्टर से बाहर निकले पत्थर नजर नहीं आए। ऐसे में बाइक सवार का सिर पत्थर से टकराया और मौके पर ही मौत हो गई। अज्ञात ट्रैक्टर ड्राइवर मौके से फरार है, पुलिस उसकी तलाश कर रही है। चिराई गांव स्थित भैरव जी के मंदिर के पास ट्रैक्टर के पीछे से बाइक टकराने से हादसा हुआ। बाइक पर महादेव नगर निवासी किशोर सिंह करनौत व गोदारा बेरा निवासी पूरो पत्नी पोखराम जाट लौट रहे थे। मृतक किशोर सिंह के तीन लड़के व दो लड़कियां हैं। गत माह अठारह अप्रैल को अपने एक बेटे सुमेर सिंह की शादी की थी। जयपुर में कैब ड्राइवरों को लूटने वाली गैंग का खुलासा हुआ है। ऑनलाइन गेमिंग वेबसाइट पर पैसे लगाने के लिए कैब चालकों को अपहरण कर लूट करने वाले गिरोह का खुलासा करते हुए प्रतापनगर थाना पुलिस ने तीन बदमाशों को पकड़ा है। गिरफ्तार आरोपी अजय गुर्जर, आकाश जाट व गणेश उर्फ जेडी शर्मा जयपुर में अलग अलग जगह रहते हैं। थानाधिकारी मुनेंद्र सिंह ने बताया कि तीनों आरोपी ऑनलाइन गेम खेलते हैं। आरोपियों ने लूटे गए पैसे पीड़ितों से गेमिंग वेबसाइट पर ट्रांसफर करवाए। इस गिरोह ने प्रतापनगर इलाके में पांच वारदातों को अंजाम दिया है। पूछताछ में सामने आया कि आरोपी कैब चालक को बातों में उलझाकर ऑफलाइन मोड पर करके बुक करते थे। उसके बाद सुनसान जगह पर ले जाकर मारपीट करके पैसे ट्रांसफर करवाते थे। सीकर जिले में कार में लिफ्ट देने के बहाने दो बदमाश एक महिला के सोने के गहने हड़प ले गए। बदमाश ने खुद को पुलिस वाला बताते हुए महिला को कहा कि सूचना आई है कि सीकर में एक युवक का मर्डर कर महिला उसके यहां से गहने चुरा ले गई, आप गहने चेक कराओ। चेकिंग का झांसा दे उसके गहने लिफाफे में डाल दिए और बाद में उसे दूसरा लिफाफा पकड़ा दिया, जिसमें दो तार रखे हुए थे। सदर पुलिस ने पीड़ित महिला की शिकायत पर कार सवार दोनों बदमाशों के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज की है। पीड़िता ने बताया कि सीकर में उसके प्लॉट पर निर्माण चल रहा है, उसी सिलसिले में वो गांव से सीकर आई थी। लौटने के लिए सांवली सर्किल पर बस का इंतजार कर रही थी। इस दौरान एक होंडा सिटी कार में आए बदमाशों ने झांसा देकर लूट लिया। पुलिस सीसीटीवी फुटेज की मदद से दोनों बदमाशों की तलाश में जुटी है। जोधपुर की सूरसागर थाना पुलिस ने जमीन पर प्लॉट काट कर कई लोगों से धोखाधड़ी के मामले का खुलासा कर आरोपी को गिरफ्तार किया है। आरोपी एक साल से फरार चल रहा था। आरोपी ने पुलिस से बचने के लिए दिल्ली, यूपी और हैदराबाद आदि शहरों में फरारी काटी। इसके बाद पुलिस ने आरोपी को हैदराबाद से दस्तयाब कर गिरफ्तार किया। थानाधिकारी मांगीलाल बिश्नोई ने बताया कि गत वर्ष दो मई को परिवादी सत्यनारायण पंवार ने दी रिपोर्ट में बताया कि भूरटिया के भैरू चौक निवासी प्रमोद कुमार ने षड्यंत्र रचते हुए अपने नाम की जमीन नहीं होते हुए भी किश्तों में भूखंड देने व किश्तें पूर्ण होने पर रजिस्ट्री करवा देने का झांसा देते हुए कई लोगों से रुपए हड़प लिए। कोर्ट से मिले इस तगासे के आधार पर पुलिस ने धोखाधड़ी की धाराओं में मामला दर्ज कर जांच शुरू की है और आरोपी को हैदराबाद से गिरफ्तार कर लिया। पुलिस आरोपी से पूछताछ कर रही है।
बीकानेर जिले के लूणकरणसर कस्बे में चोरियां लगातार बढ़ती जा रही हैं। पिछले कुछ महीनों में चोरी का ग्राफ बढ़ा है, लेकिन इन चोरियों का खुलासा नहीं हो पाया है। अब लूणकरणसर कस्बे के मुख्य बाजार में चोर हाथ साफ कर रहे हैं। चोरों ने कस्बे के मुख्य बाजार के पास स्थित रिद्धकरण तातेड़ के मकान में घुसकर सोने चांदी के जेवरात के साथ ही नकदी भी पार की। कमरे में रखी संदूक, अलमारी में रखा सारा सामान बिखेरा और कीमती सामान निकाल कर ले गए। चोरों ने चार किलो चांदी की ज्वेलरी, बर्तन, सिक्के, डेढ़ भारी सोने के आभूषण, नकदी और एक बाइक भी ले गए। सूचना मिलने पर लूणकरणसर पुलिस मौके पर पहुंची और मौका मुआयना किया। अब तक पुलिस के हाथ खाली हैं।